Welcome to my YouTube channel Bharat Singh lectures. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम BA six semester physical education के वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को देखेंगे। अगर आप लोग हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें बिल्कुल टाइम पर। यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन, शोध क्या है? खेल उपकरण एकत्र करने की एक प्रक्रिया या नई जानकारी खोजने या नई समझ तक पहुँचने के लिए किसी विषय का विस्तृत अध्ययन या खेल तकनीकों का अभ्यास करने का कार्य या शारीरिक शिक्षा सिखाने की प्रक्रिया। तो इसमें बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, नई जानकारी खोजने या नई समझ तक पहुँचने के लिए विषय का विस्तृत अध्ययन, ठीक है, इनके बड़ा अध्ययन। शोध क्या है? नई जानकारी खोजने या नई समझ तक पहुँचने के लिए किसी विषय का बड़ा अध्ययन, ठीक है, तो इसमें बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो है, physical education की क्वेश्चन बैंक या बुक मार्केट में अवेलेबल नहीं है। आप लोग अलग-अलग सिटी से हमारी वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपके यहाँ मार्केट में अवेलेबल है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन नंबर वन टू है, शारीरिक शिक्षा और खेल के संदर्भ में अनुसंधान में मुख्य रूप से शामिल है केवल ऐतिहासिक खेल अभिलेखों का अध्ययन या तथ्यों या सिद्धांतों को स्थापित करने या किसी विषय पर जानकारी एकत्र करने के व्यवस्थित करने के लिए व्यवस्थित जांच या खेल प्रथाओं का आकस्मिक अवलोकन या खेल संबंधी समाचार लेख पढ़ना। तो इसमें ऑप्शन बी वाला बिल्कुल सही है, ठीक है। तथ्यों का यानी कि तथ्यों या सिद्धांतों को स्थापित करने या किसी विषय पर जानकारी, यानी कि किसी विषय पर जानकारी एकत्र मतलब इकट्ठे करने के लिए व्यवस्थित जांच, ठीक है। तो इसमें बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में से कौन शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान की प्रकृति का सबसे अच्छा वर्णन करता है? संवैधानिक और पाठ्य पुस्तकों तक सीमित, केवल पोषण संबंधी पहलुओं पर केंद्रित किया गया या पूरी तरह से ऐतिहासिक डेटा पर आधारित शिक्षा गतिविधियों का व्यवहारिक एवं सैद्धांतिक विश्लेषण। तो इसमें डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। शिक्षा में अनुसंधान की प्रकृति का सबसे अच्छा वर्णन है खेल एवं शारीरिक शिक्षा गतिविधियों का व्यवहारिक एवं संवैधानिक विश्लेषण, शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान की प्रकृति का सबसे अच्छा वर्णन है तो इसमें डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य है। एथलेटिक प्रदर्शन में सुधार <clears throat> या खेलों में वित्तीय निवेश या खेल सुविधाओं का निर्माण या खेल उपकरण का निर्माण। तो इसमें ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, एथलेटिक प्रदर्शन का में सुधार, ठीक है, यानी कि इन सभी में से अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य है। तो अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य, शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य है एथलेटिक प्रदर्शन में सुधार, ठीक है, तो इसमें ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से कौन सा शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान के उद्देश्य का सबसे अच्छा वर्णन करता है? खेल उद्योग एवं संपत्ति बढ़ाने के लिए या शिक्षण विधियों और परिणामों को समझ समझाना, इनकी समझना और उनमें सुधार करना, या एक प्रकार के खेल को बढ़ावा देना या खेल हस्तियों की आलोचना करना। तो इसमें ऑप्शन बी वाला सही है, शिक्षण विधियों और परिणामों को समझना और उनमें सुधार करना, ठीक है, यानी कि इन सभी में से शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान के मुख्य उद्देश्य का सबसे अच्छा वर्णन, ठीक है, यहाँ पर पूछ रहा है इन सभी में से अनुसंधान के उद्देश्य का सबसे अच्छा वर्णन कौन सा है? तो सबसे अच्छा वर्णन है शारीरिक शिक्षण विधियों में परिणामों को समझना और उनमें सुधार करना है, ठीक है, शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान का सबसे अच्छा उद्देश्य है, तो इसमें बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर छः है, निम्नलिखित में से खेल विज्ञान में गुणात्मक शोध में शामिल हो सकते हैं। एथलीट एथलीट प्रदर्शन डेटा का संख्यांकीय विश्लेषण या नए खेल उपकरण डिजाइन के साथ प्रयोग या एथलीटों के साथ उनके अनुभवों के बारे में साक्षात्कार या एक टीम और औसत स्कोर की गणना। तो इसमें ऑप्शन सी वाला बिल्कुल सही है, एथलीटों के साथ उनके अनुभवों के बारे में साक्षात्कार, ठीक है, यानी कि इन सभी में से खेल विज्ञान में गुणात्मक शोध में शामिल हो सकते हैं, तो गुणात्मक शोध में शामिल हो सकते हैं एथलीटों के साथ उनके अनुभवों के अनुभवों के बारे में साक्षात्कार शामिल हो सकते हैं, तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से कौन खेल और शारीरिक शिक्षा में सबसे अच्छे शोध की विशेषता है? विषय परकता या एक परिकल्पना के प्रति पूर्वाग्रह या व्यवस्थित दृष्टिकोण या सीमित दायरा। तो इसमें ऑप्शन सी वाला बिल्कुल सही है, व्यवस्थित दृष्टिकोण, ठीक है, यानी कि इन सभी में से, ठीक है, यानी कि निम्नलिखित में से शारीरिक शिक्षा में अच्छे शोध की विशेषता है, तो व्यवस्थित दृष्टिकोण शारीरिक शिक्षा में अच्छे शोध की व्यवस्था है, तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से कौन सा अच्छे शोध की विशेषता नहीं है? पक्षपात, व्यवस्थित दृष्टिकोण, तार्किक प्रक्रिया या अनुभव अनुभवजन्य साक्ष्य। तो इसमें ऑप्शन ए वाला सही है, पक्षपात। ठीक है, उन पर शारीरिक शिक्षा में अच्छे शोध, यानी कि शारीरिक शिक्षा में अच्छे शोध की विशेषता पूछ रहा था, तो यहाँ पर है अच्छे शोध की विशेषता नहीं है, तो अच्छे शोध की विशेषता पक्षपात नहीं है, तो इसमें ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर नौ है, अनुभवजन्य साक्ष्य निम्नलिखित में से किसे संदर्भित करता है? भावनाओं या विचारों पर आधारित जानकारी या अवलोकन या प्रयोग में के माध्यम से जानकारी एकत्र की गई या ऐतिहासिक स्रोतों से डेटा एकत्र किया गया या भविष्य में खेल योजनाओं के बारे में भविष्यवाणियाँ। तो इसमें ऑप्शन बी वाला सही है, अवलोकन या प्रयोग के माध्यम से जानकारी एकत्र की गई। ठीक है, यहाँ पर है अनुभवजन्य साक्ष्य निम्नलिखित में से किसे संदर्भित करता है? तो अनुभव अनुभवजन्य साक्ष्य अवलोकन या प्रयोग के माध्यम से जानकारी एकत्र की गई को संदर्भित करता है, तो इसमें ऑप्शन बी वाला बिल्कुल सही है। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर दस है, शारीरिक शिक्षा और खेल में अनुभव महत्वपूर्ण है क्योंकि यह इसमें मदद करता है। केवल व्यक्तियों की शारीरिक फिटनेस में सुधार होता है या बस मनोरंजन होता है या प्रदर्शन सुरक्षा और फिटनेस स्तर में सुधार होता है या केवल प्रतियोगिताओं में जीतने पर ध्यान केंद्रित होता है। तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, प्रदर्शन सुरक्षा और फिटनेस में सुधार होता है। ठीक है, शारीरिक शिक्षा और खेल में अनुसंधान महत्वपूर्ण है क्योंकि यह इसमें मदद करता है, तो प्रदर्शन सुरक्षा और फिटनेस स्तर में सुधार होता है। ठीक है, शारीरिक शिक्षा से प्रदर्शन सुरक्षा और फिटनेस में सुधार होता है, तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, शारीरिक शिक्षा और खेल में अनुसंधान की आवश्यकता में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? व्यायाम के शारीरिक प्रभाव को समझना, बेहतर खेल उपकरण डिजाइन करना या खेल कार्यक्रमों की लागत बढ़ाना या प्रभावी प्रशिक्षण कार्यक्रम विकसित करना। तो इसमें ऑप्शन सी वाला बिल्कुल सही है, खेल कार्यक्रमों की लागत बढ़ाना। ठीक है, शारीरिक शिक्षा में खेल में यानी कि शारीरिक शिक्षा खे और खेल में अनुसंधान की आवश्यकता में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? तो खेल कार्यक्रमों की लागत बढ़ाना शामिल नहीं है, तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित में से किस कारण से खेलों में अनुसंधान महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर यह एथलीटों की व्यक्तिगत राय को प्रशिक्षण विधियों को निर्देशित करने की, की अनुमति देता है। यह उनकी प्रभावशीलता पर सवाल उठाए बिना पार, पारंपरिक तरीकों पर निर्भर करता है या यह साक्ष्य आधारित अभ्यास के विकास को सक्षम बनाता है। यह शारीरिक प्रशिक्षण तकनीकों में नवाचार को हितोत्साहित करता है। तो इसमें ऑप्शन सी वाला बिल्कुल सही है। यह साक्ष्य आधारित अभ्यास के विकास को सक्षम बनाता है। ठीक है, इन, इनकी इन निम्नलिखित में से किस कारण से, इनकी इन सभी में से किस कारण से खेलों में अनुसंधान महत्वपूर्ण है? तो यह साक्ष्य आधारित अभ्यास के विकास को सक्षम बनाता है, इसलिए खेलों में अनुसंधान महत्वपूर्ण है। तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर तेरह है। निम्नलिखित में से शारीरिक शिक्षा और खेल में अनुसंधान इसके लिए महत्वपूर्ण है। प्रशिक्षकों की भूमिका कम करना, एथलीटों के वैज्ञानिक पहलुओं को की अनदेखी करना, खेल संबंधी चोटों को रोकने और उनका इलाज करने के लिए रणनीति विकसित करना, एक केवल विशिष्ट एथलीटों की उपलब्धियों पर ध्यान केंद्रित करना। तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। खेल संबंधी चोटों को रोकने और उनका इलाज करने के लिए रणनीति विकसित करना, ठीक है। यहाँ पर है निम्नलिखित में से, यानी कि इन सभी में से शारीरिक शिक्षा और खेल में अनुसंधान के लिए महत्वपूर्ण है। तो अनुसंधान के लिए महत्वपूर्ण है खेल संबंधी चोटों को रोकने और उनका इलाज करने के लिए रणनीति विकसित करना, इनकी विकसित करना अनुसंधान के लिए महत्वपूर्ण है। तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर चौदह है। शारीरिक शिक्षा और खेल में अनुसंधान के दायरे में अध्ययन शामिल है। केवल एथलीटों के पहलू, केवल एथलीटों के शारीरिक पहलू, केवल खेलों का इतिहास इतिहास या खेल से संबंधित बायोमैकेनिक्स, शरीर विज्ञान, मनोवैज्ञानिक और समाजशास्त्र, खेल वर्दी का डिजाइन। तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। खेल संबंधित बायोमैकेनिक्स, शारीरिक शरीर विज्ञान, मनोवैज्ञानिक और समाजशास्त्र, ठीक है। तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर पंद्रह है। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र आमतौर पर खेल अनुसंधान के दायरे में नहीं माना जाता है? खेल विपणन रणनीतियां, समाज पर खेलों का सांस्कृतिक प्रभाव या खेल सुविधाओं का वास्तुशिल्प डिजाइन या विजेता टीमों के लिए ज्योतिषीय भविष्यवाणियां। तो इसमें डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है।
विजेता टीमों के लिए ज्योतिषी ये भविष्यवाणियाँ, ठीक है, इनके इन सभी में से कौन सा क्षेत्र आमतौर पर खेल अनुसंधान के दायरे में नहीं है? तो विजेता टीमों के लिए ज्योतिषीय भविष्यवाणियाँ खेल दायरे यानी खेल अनुसंधान के दायरे में नहीं है, तो इसमें डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर सोलह है, शारीरिक शिक्षा और खेल में अनुसंधान इसमें योगदान दे सकता है। खेलों में नैतिक मानकों में कमी या खेल प्रदर्शन विश्लेषण में प्रौद्योगिकी का बहिष्कार, सामुदायिक स्वास्थ्य और फिटनेस में वृद्धि, खेल कार्यक्रमों की पहुँच कम करना। तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, सामुदायिक स्वास्थ्य और फिटनेस में वृद्धि, ठीक है। शारीरिक शिक्षा और खेल में अनुसंधान इसमें योगदान दे सकता है, तो सामुदायिक स्वास्थ्य और फिटनेस में वृद्धि कर सकता है खेल में अनुसंधान, ठीक है। तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर सत्रह है, खेल और शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान का दायरा निम्नलिखित में से निम्नलिखित के कारण बढ़ रहा है। शारीरिक स्वास्थ्य में घटती रुचि, खेल विज्ञान की स्थिर प्रकृति या एक बहुविषयक क्षेत्र में के रूप में खेल के प्रति जागरूकता बढ़ाना या स्कूलों में शारीरिक शिक्षा की घटती भूमिका। तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, एक बहुविषयक क्षेत्र के रूप में खेल के प्रति जागरूकता बढ़ाना, तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर अठारह है, शारीरिक शिक्षा और खेल में अनुसंधान के दायरे के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही कथन है? यह व्यक्तिगत खेल तकनीकों में सुधार तक सीमित या या इसमें प्रशिक्षण विधियों, स्वास्थ्य शोषण, मनोवैज्ञानिक और उपकरण डिजाइन सहित विषयों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल करना या यह विशेष रूप से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिस्पर्धी खेलों पर केंद्रित या इसका संबंध केवल पारंपरिक खेलों से है और इसमें आधुनिक खेल शामिल नहीं है। तो इसमें बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसमें प्रशिक्षण विधियों, स्वास्थ्य, पोषण, मनोवैज्ञानिक और उपकरण डिजाइन सहित विषयों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है, तो इसमें बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र आमतौर पर शारीरिक शिक्षा और खेल में अनुसंधान के दायरे में नहीं माना जाता है? एथलीटों का मनोवैज्ञानिक मूल्यांकन, खेल गतिविधियां का आर्थिक विश्लेषण या खेल में खेल के बुनियादी ढांचे को प्रभावित करने वाले राजनीतिक निर्णय, खेल उपकरण का डिजाइन। तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, खेल के यानी कि खेल के बुनियादी ढांचे को प्रभावित करने वाले राजनीतिक निर्णय, ठीक है। तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर बीस है, शारीरिक शिक्षा और खेल के में अनुसंधान के दायरे में अध्ययन शामिल है। एथलीट के प्रदर्शन के केवल भौतिक पहलू, खेलों का सांस्कृतिक प्रभाव, एथलीटों की बायोमैकेनिक्स, शारीरिक शिक्षा और यानी कि शारीरिक शरीर विज्ञान और मनोवैज्ञानिक। तो उसमें डी वाला ऑप्शन सही है, बी और सी, ठीक है। तो इसमें यानी कि बी और सी ये दोनों ऑप्शन बिल्कुल सही हैं। शारीरिक शिक्षा और खेल में अनुसंधान के दायरे में अध्ययन शामिल है। तो खेलों का सांस्कृतिक प्रभाव और एथलीटों की बायोमैकेनिक्स और शारीरिक शरीर विज्ञान की और मनोवैज्ञानिक, ठीक है। तो इसमें ये दोनों ऑप्शन बिल्कुल सही हैं, बी तथा सी। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, खेल विज्ञान के संदर्भ में अंत विषय अनुसंधान में शामिल हो सकते हैं। अध्ययन को पूरी तरह से ऐतिहासिक खेल उपलब्धियों पर केंद्रित करना, अनुसंधान जो प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए जीव विज्ञान, मनोवैज्ञानिक और प्रौद्योगिकी को एकत्रित करना, एकीकृत करना या खेल आयोजनों की मेजबानी के आर्थिक लाभों तक सीमित रहना या केवल खेल वर्दी के सौंदर्य संबंधी पहलुओं पर ध्यान केंद्रित करना। तो इसमें ऑप्शन बी वाला बिल्कुल सही है। अनुसंधान जो प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए जीव विज्ञान, मनोवैज्ञानिक और प्रौद्योगिकी को एकीकृत करता है, तो इसमें बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बाईस है, इनकी शारीरिक शिक्षा और खेल में शोध निष्कर्षों से के अनुप्रयोग से इनमें सुधार हो सकता है। केवल विशिष्ट एथलीट प्रशिक्षण कार्यक्रम या केवल खेल नीति और बुनियादी ढांचे का विकास या सामुदायिक स्वास्थ्य और शारीरिक गतिविधि स्तर या बी और सी दोनों, तो इसमें डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, बी और सी दोनों, ठीक है। तो इसमें बी और सी वाले ऑप्शन दोनों बिल्कुल सही हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर तेईस है, खेल उपकरण और प्रशिक्षण विधियों में तकनीकी प्रगति अक्सर निम्न में से किस कारण से होती है? आकस्मिक अवलोकन से या व्यवस्थित ढांच इनकी व्यवस्थित जांच के बिना परीक्षण और त्रुटि, व्यापक अनुसंधान और विकास से, दूसरों की अनुसंधान प्रक्रिया की नकल करके। तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, व्यापक अनुसंधान और विकास से, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौबीस है, शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान के दायरे में ये सभी शामिल हैं।
तो इसमें बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, खेल भागीदारी के सामाजिक सांस्कृतिक पहलुओं की जांच करना। तो इसमें बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, शारीरिक शिक्षा और खेल में प्रभावी अनुसंधान होने से निम्न में से क्या होने की अधिक संभावना है? प्रशिक्षण विधियों में नवाचार को हितोत्साहित करना, असुरक्षित प्रथाओं को बढ़ावा देकर चोटों को बढ़ाना, या वैश्विक खेल भागीदारी और रुचि का बढ़ाना, उपलब्ध खेलों में विविधता को सीमित करना। तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, वैश्विक खेल और वैश्विक खेल भागीदारी और रुचि का बढ़ाना। ठीक है, तो इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें बिल्कुल टाइम पर। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, जिससे कि आपके दोस्तों की भी हेल्प हो जाए। और, और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके लिए नेक्स्ट वीडियो किस सब्जेक्ट की चाहिए। Thank you watching for video.